CSS grid एक बहुत ही जाना माना लेआउट मॉडल है जिसकी मदद से आप बहुत कॉम्प्लेक्स किस्म के लेआउट डिज़ाइन कर सकते हैं। और आज के इस वीडियो में हम CSS grid को समझेंगे और इसके अलावा देखेंगे कौन कौन सी प्रॉपर्टीज़ अप्लाई करके आप इन्हें अरेंज कर सकते हो। और यार इसके अलावा शॉर्ट हैंड इसके जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं या फिर नोटेशंस बोलो आप, हम उन्हें भी समझेंगे। तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखना है। अगर इस वीडियो को देख लेते हो आप ध्यान से तो आपके पास एक बेटर अंडरस्टैंडिंग होगी कि किस तरह से आप CSS grid को यूज़ कर सकते हो अपने लेआउट क्रिएट करने के लिए। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं न्यू एक फ़ाइल बनाऊंगा और एक न्यू फाइल में हम रखेंगे ग्रिड डॉट CSS, नहीं बल्कि grid dot H T M L. और इस एच टी एम एल में क्या करूँगा, सबसे पहले मैं एक बॉयलर प्लेट ले आऊँगा और बॉयलर प्लेट लाने के बाद इसका टाइटल चेंज करना और टाइटल चेंज करने से पहले यार यहाँ पर कमांड पैलेट में आना है आपने और टॉगल वर्ड रैप को डिसेबल कर देना और यहाँ पे सारी कार्रवाई आपको पता भी चल रही होगी जो मैं कर रहा हूँ यहाँ पे। तो डॉक्यूमेंट में आकर यहाँ पे चेंज कर देता हूँ टाइटल CSS grid से मैं क्या करूँगा, CSS grid रख दूंगा इसका टाइटल और बॉडी में अभी कंटेंट डालूंगा मैं। तो इसको समझने के लिए यहाँ पे क्या करूँगा, एक कंटेनर ले आऊँगा, मतलब डिव लाऊंगा, उसकी क्लास कंटेनर रखूंगा और उसके अंदर कुछ आइटम रखूंगा यार मैं, और आइटम रखूंगा और इसके अलावा इसको दो क्लासेस दूंगा मैं, आइटम और आइटम वन। और इसी तरह एक डिव आ गया मेरे पास और इसको जो मैं कंटेंट दूंगा वो मैं दे देता हूँ आइटम वन दे देता हूँ। और इसी तरह कुछ और डिव्स लेके आऊँगा मैं, और कितने ले आऊँगा मैं, तीन ले आता हूँ अभी फ़िलहाल। और इसको क्लास दूंगा टू, इसको क्लास दे दूंगा मैं थ्री। तो अभी तक तो ये सारी चीज़ें वही हुई जो हम पहले से समझते आ रहे हैं। और इसको आइटम वन कर दूंगा और आइटम टू कर दूंगा इसे, और इसको आइटम थ्री कर सकता हूँ मैं। तो इन सबको इस तरह से अरेंज कर दिया। अभी सिर्फ एक काम करना है, CSS फाइल को लिंक करना है मैंने इसके साथ। और CSS फाइल को लिंक करने का तरीका बहुत ही आसान है। लिंक यहाँ पे आएंगे और CSS सेलेक्ट करेंगे और फिर फाइल का हमारी नेम है इंट्रो डॉट CSS। तो अभी इंट्रो ही चल रही है, तो इंट्रो डॉट CSS हमने कोई नई फाइल बनाई नहीं, तो ये मैंने फाइल भी लिंक कर दी। अब इसको मैं एक बार ओपन विद लाइव सर्वर कर लूँगा, ओपन विद लाइव सर्वर कर लूँगा। राइट क्लिक करके मैंने ओपन विद लाइव सर्वर किया है, और नहीं तो आपको यहाँ पे ऑप्शन भी मिल रहा होता है लाइव सर्वर का, तो आप इससे भी कर सकते हो। तो अभी ये जो मेरे आइटम्स हैं वो कुछ इस तरह से नज़र आ रहे हैं। तो अभी इस पर मैं CSS grid अप्लाई करूँगा और साथ साथ आपको दिखाऊंगा कि ये किस तरह से काम करते हैं। तो इसको मैं इस तरह से कर सकता हूँ सेट यार, अभी इसकी ज़रूरत नहीं है मुझे, सिर्फ इसी को रखूँगा मैं। ये लो, आपको पता तो चल ही गया कि जो जो हमने यहाँ पे चीज़ें अरेंज की H T M L structure में। अभी सबसे पहले यहाँ पर मैं आके अपने कंटेनर को टारगेट करूँगा और कंटेनर को टारगेट करने के साथ ही मैं इसके अंदर जो प्रॉपर्टी अप्लाई करूँगा वो होगी Display Grid. अब Display Grid मैं क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जो मेरा Display Grid है वो इनेबल हो जाए, जो लेआउट मॉडल है ग्रिड वो इनेबल हो जाए। तो जैसे मैं Display Grid प्रॉपर्टी अप्लाई करता हूँ तो ये मेरा इनेबल हो जाता है। लेकिन आप देखोगे कि यहाँ पे कोई भी फर्क नहीं पड़ा। और यहाँ पे अगर मैं ये कर दूँ ना इस तरह आइटम जो था मेरी क्लास उसको डिज़ाइन कर दूँ, थोड़ा सा सिंपल सा डिज़ाइन करूँगा, बॉर्डर दे दूंगा। पहले तो बॉर्डर हम दे देंगे इसे वन पिक्सल।
सॉलिड और ब्लैक देंगे। और इसके बाद क्या करना है, मैं पैडिंग दे दूंगा इसे। पैडिंग हम दे देते हैं इसे टेन पिक्सल ताकि सबके दरमियान थोड़ी सी स्पेस रहे। और इसके साथ ही मैं क्या करूँगा, इसे मार्जिन भी दे दूंगा ताकि एलिमेंट्स के दरमियान भी थोड़ी सी स्पेस रहे। और टेन पिक्सल ये मैंने इन सबको डिज़ाइन कर दिया और ये भी इस तरह से नज़र आ रहे हैं। तो इसके अलावा यार क्या करना है, अभी आप देखोगे कि Display Grid अप्लाई करने के बावजूद भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा। और ये सारा कुछ क्यों हो रहा है यार, ये सारा कुछ इस वजह से हो रहा है क्योंकि मैंने Display Grid को सिर्फ इनेबल किया है, मैंने डिफाइन नहीं किया कि मुझे कितने रोज़ एंड कॉलम्स रखने हैं। तो इनको मुझे डिफाइन करना पड़ेगा और इनको डिफाइन करने का बहुत ही सिंपल तरीका है, आपने एक प्रॉपर्टी लेके आनी है Grid-Template-Columns। तो जब मैं ग्रिड टेम्पलेट कॉलम लेके आता हूँ तो अब मैं इसको डिफाइन कर सकता हूँ कि कितने यहाँ पे मुझे कॉलम्स चाहिए। और इसी तरह एक और प्रॉपर्टी मेरे पास आती है Grid-Template-Rows, तो इसकी मदद से मैं डिफाइन कर सकता हूँ तो कितने मुझे रोज चाहिए। अभी जब मैं इन इनके यहाँ पे रखता हूँ वन हंड्रेड पिक्सल, इसको मैं विथ दूंगा, ये जो मेरा कॉलम आएगा पहला, और ये एक मेरे पास कॉलम आ गया। और इसी तरह यहाँ पे आके जो मेरा रो है इसको भी वन हंड्रेड पिक्सल दे दूंगा। जब मैं इसको वन हंड्रेड पिक्सल देता हूँ और इसी तरह यार मैं क्या करूँगा, वन हंड्रेड पिक्सल इसको भी दे दूंगा। जैसे ही मैं वन हंड्रेड पिक्सल एक मरतबा फिर ऐड करूंगा दोबारा टेम्पलेट कॉलम्स प्रॉपर्टी में वैल्यू, तो क्या होगा, यहाँ पे दो कॉलम्स मेरे पास आ जाएंगे। और इसी तरह जब मैं तीसरी मरतबा ऐड करता हूँ तो यहाँ पे मेरे पास तीन कॉलम्स आ जाएंगे। तो ये सारा कुछ किस तरह से हो रहा है यार, यहाँ पे एक चीज़ मैं और कर सकता हूँ, आपको दिखा दूँ। इंस्पेक्ट करूँ जब मैं और यहाँ पे एक ये काम कर लूँ मैं इस तरह से। तो अभी क्या करना है, यहाँ पे से ज़रा थोड़ा सा जूम हुआ है और इससे यहाँ पे मैं ग्रिड पे क्लिक करता हूँ तो ये मेरे पास इनेबल हो जाएगा, अभी इस इसकी ज़रूरत नहीं है मुझे। तो आप देखोगे यार यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे मेरे पास जितनी मरतबा मैंने हंड्रेड पिक्सल ऐड किया तो उतने ही मेरे पास कॉलम आ गए। तो इसी तरह जैसे जैसे मैं करता जाऊँगा और अगर मैं एक मरतबा फिर हंड्रेड पिक्सल ऐड कर दूँ तो मेरे पास और कॉलम आ जाएगा एक, और आप देखोगे यहाँ पर एक और कॉलम आ गया और उसमें मेरे पास कोई भी आइटम नहीं है, लेकिन एक कॉलम आ गया यहाँ पे ग्रिड में। लेकिन अगर आप यहाँ से जिस तरह मैंने अभी इनेबल किया था डेवलपर टूल में आके यहाँ से इसे ये नहीं करोगे तो आपको कोई फ़र्क नज़र नहीं आएगा। और यहाँ ये मैंने ग्रिड को इनेबल किया तो यहाँ पे आपको इस वजह से नज़र आ रहे हैं। तो यहाँ पे आप देखो कि एक और कॉलम आ गया और इसी तरह जब मैं यार एक मरतबा फिर करता हूँ तो यहाँ पे फिर आ जाएगा एक मरतबा। और इसी तरह अगर मैं एक मरतबा फिर करता हूँ तो उतने ही कॉलम्स आपके पास आते रहेंगे जितने मैं सेट करता रहूँगा। तो जिस तरह यहाँ पर मैंने फाइव किए हैं सेट, अभी सिक्स किए हैं सॉरी, तो मेरे पास सिक्स कॉलम आ गए इस तरह से अरेंज होके। अभी कहोगे आप यार रो एक ही आ रही है, तो रो का भी बिल्कुल सेम ही सीन है, आप जितनी मरतबा ऐड कर दोगे उतनी मरतबा आ जाएंगी। और यहाँ पे अगर मैं इसको कॉपी करता हूँ और यहाँ पे आके इसको इतनी मरतबा पेस्ट कर दूँ तो छः मेरे पास रोज़ आ जाएंगी इसमें। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जितने मेरे पास कॉलम थे उतनी रोज़ आ गई मेरे पास। तो ये जो होता है ना यार आपके पास Grid template columns and grid template rows property, इसकी मदद से आप डिफाइन कर सकते हैं कि आपको कितने रोज और कितने कॉलम चाहिए। पहला तरीका तो ये था कि आप इसे इस तरह पिक्सल में वैल्यू दें, लेकिन यहाँ पर आपके पास एक शॉर्ट हैंड नोटेशन है और वो है आपके पास आप इस तरह लिखें रिपीट।
और रिपीट लिखने के बाद मैं यहाँ पर जितने मुझे कॉलम चाहिए वो लिखूंगा, उनकी क्वांटिटी लिखूंगा और उसके बाद उनकी विड्थ क्या चाहिए हंड्रेड पिक्सल, तो वो लिख दूंगा। तो आप देखोगे यहाँ पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, बल्कि सेम ही रहेंगी सारी चीज़ें। तो ये मैं इस तरह से शॉर्ट हैंड एक प्रॉपर्टी यूज़ कर सकता हूँ। और इसके अलावा क्या कर सकता हूँ, मैं रोज़ में भी इसी तरह ये सारी चीज़ें सेट कर सकता हूँ। तो अभी ये मेरे पास आपको एक चीज़ तो समझ आ गई कि जितने भी जितनी मरतबा आप उसकी विड्थ डिफाइन करते जाएंगे तो उतने ही आपके पास रोज़ आते रहेंगे या फिर कॉलम्स आते रहेंगे। तो ये थे आपके पास grid and template columns and grid template rows property, और इस तरह से आप इनको डिफाइन कर सकते हैं कॉलम्स और रोज़ को CSS GRID में। अभी हमने इसको डिफाइन तो कर लिया, लेकिन इनको पोजीशन भी कर, करना चाहेंगे हम, और इनको पोजीशन करने का तरीका भी बहुत ही सिंपल है। और वो क्या है, आप अपने आइटम को सिलेक्ट करो जिसको पोजीशन करना चाहते हो। जिस तरह मैं आइटम वन को पोजीशन करना चाहता हूँ, आइटम वन था मेरा, मैंने क्लास इसी वजह से दी थी इसे। आइटम वन को मैं पोजीशन करना चाहता हूँ और उसके लिए मेरे पास बहुत ही सिंपल प्रॉपर्टीज आती हैं। ग्रिड रो मेरे पास आएगी और स्टार्ट, तो इसी तरह ग्रिड रो स्टार्ट प्रॉपर्टी है। इसके बाद बाहर निकलूँ मैं और ग्रिड कॉलम स्टार्ट है यार, grid column start, column start मेरे पास प्रॉपर्टी है, ये आती है। उसके बाद एक और प्रॉपर्टी है और इसके साथ ये एंड भी आएगा, ग्रिड रो एंड भी है। तो इनकी मदद से मैं पोजीशन कर सकता हूँ अपने एलिमेंट्स को कि वो कहाँ कहाँ रहेंगे। तो ग्रिड रो एंड और इसी तरह ग्रिड कॉलम्स एंड भी आ जाएगा मेरे पास, कॉलम्स एंड भी आ जाएगी प्रॉपर्टी। और इनकी मदद से मैं सेट कर सकता हूँ कि जो मेरा फर्स्ट रो है, फर्स्ट कॉलम है, वो कहाँ से स्टार्ट और कहाँ पे ख़त्म हो। तो मैं कहता हूँ जो मेरा फर्स्ट रो है वो स्टार्ट हो वन से और एंड कहाँ पे हो, एंड हो मेरा यहाँ पे फोर पे। मतलब मैं चाहता हूँ कि इतने इतना जो मेरा एरिया है इस सारे में मैं एक ही सिर्फ जो मेरा बॉक्स है जो या फिर एक ही जो आइटम है उसको सेट करूँ। तो यहाँ पे मैं कर दूंगा फोर। तो जब मैं फोर करता हूँ तो आप देखोगे ये रो, रो था मेरे पास, इसको थ्री कर दूंगा क्योंकि मैं यहाँ पे चाहता हूँ। और इसी तरह मैं कॉलम स्टार्ट और कॉलम एंड प्रॉपर्टीज़ का यूज़ करके इसको भी सेट कर सकता हूँ। मैं कहता हूँ जो मेरा कॉलम है वो स्टार्ट हो वन से, यहाँ से स्टार्ट हो और यहाँ पे आके ख़त्म हो, तो इसको मैं सेट कर सकता हूँ और यहाँ पे करूँगा फोर। और जैसे मैं इसको सेव करूँगा तो ये मेरा कॉलम इस तरह से सेट हो जाएगा। तो इनको मैं इस तरह से पोजीशन कर सकता हूँ और ये एक तरीका है आपके पास, लेकिन ये तरीका बहुत ही एक आप समझो कि एक ऐसा तरीका है जो आपका बहुत ज़्यादा टाइम लेगा और इसकी जगह पे आप एक और टेक्निक यूज़ कर सकते हो और वो है ग्रिड रो। ग्रिड रो की मदद से आप क्या कर सकते हो यार, इनको भी पोजीशन कर सकते हो, लेकिन ये आपके पास एक शॉर्ट हैंड है। जिस तरह मैं चाहता हूँ ग्रिड रो रो जो मेरी है स्टार्ट हो वन से और ख़त्म हो थ्री पे, तो ये आपके पास एक शॉर्ट हैंड है। जो आप पहली वैल्यू लिखोगे वो स्टार्टिंग वैल्यू होगी और जो लास्ट वैल्यू लिखोगे वो एंडिंग वैल्यू होगी, और जो इसके दरमियान में आप इनको सेपरेट कर सकते हो फॉरवर्ड स्लैश से। तो जब मैं इसको करता हूँ, सेव करता हूँ, तो आप देखोगे इसी तरह बिल्कुल हो गया। और इसी तरह ग्रिड कॉलम भी आपके पास प्रॉपर्टी है और इसको भी आप इस तरह से सेट कर सकते हैं। मैं वन से स्टार्ट करता हूँ और फोर पे से ख़त्म करता हूँ, तो आप देखोगे बिल्कुल उसी तरह से अरेंज हो गया ये। तो जिस तरह यार हमने इसको पोजीशन किया, इसी तरह दूसरे आप एलिमेंट्स को भी पोजीशन कर सकते हो।
इन प्रॉपर्टीज़ का यूज़ करते हुए। और यहाँ पर यार एक और बहुत ही एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी आपके पास आती है और वो है Grid Gap. और Grid Gap की मदद से क्या कर सकते हो यार, Grid Gap की मदद से आप इनमें गैप ऐड कर सकते हो कि आप कितना गैप ऐड करना चाहते हो। जब मैं Grid Gap करता हूँ, मैं कहता हूँ जी टेन पिक्सल, टेन पिक्सल इनमें गैप आ जाएगा। और यहाँ यहाँ पे जो आपके पास इस तरह से ये जो आया ना बॉर्डर टाइप आ गया यहाँ पे, ये असल में इन सब के दरमियान गैप आया। तो ये आप इस तरह से गैप ऐड कर सकते हैं। और अगर मैं यहाँ पर एक प्रॉपर्टी अप्लाई करता हूँ तो ये चारों तरफ मतलब जो रो एक्सिस होंगे और कॉलम एक्सिस होंगे सब सेम ही आएगा। लेकिन अभी यहाँ पर अगर मैं ट्वेंटी पिक्सल करता हूँ तो जो आपके पास रोज के दरमियान गैप था वो टेन पिक्सल ही रहेगा, लेकिन जो कॉलम के दरमियान गैप आएगा वो आपके पास ट्वेंटी पिक्सल हो जाएगा। और इसी तरह आप फर्स्ट आप क्या इसके लिए जो रोज होंगी उनके लिए गैप डिफाइन कर सकते हो और सेकंड आप कॉलम के लिए गैप डिफाइन कर सकते हो अगर आप डिफरेंट गैप रखना चाहते हो। तो ये था आपके पास एक तरीका। और अभी इसको मैं थोड़ा सा इस तरह से कर दूंगा सेट ताकि ये नज़र सही से आए आपको, और इसको इस तरह से कर दूंगा। तो अभी ये हो गया हमारे पास। तो इस तरह यार ये हम हमारे पास प्रॉपर्टीज़ काम करती हैं। और इसके अलावा यार और भी बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ आती हैं आपके पास। और एक और प्रॉपर्टी है बहुत ही, वो है grid template area. Grid template area property है आपके पास। क्या कर सकते हो यहाँ पे आप एरिया डिफाइन कर सकते हो, लेकिन इसमें क्या करते हैं हम, इसमें इस तरह सेट कर सकते हैं कि यहाँ पे हेडर रख दें, यहाँ पे फुटर रख दें, मतलब मेन साइड इस तरह सारी चीज़ें सेट कर दें और इनको आप सिंगल कोट से कर सकते हो। मैं कहता हूँ जो मेरा फर्स्ट रो हेडर हेडर कर दूँ मैं इसे, हेडर और हेडर कर दूँ इसे, और इसी तरह मैं बाहर निकलूँ इससे, और एक इतना भी बाहर नहीं निकलूंगा कि अपने एलिमेंट से बाहर निकल जाऊँ, बल्कि इससे बाहर निकलूंगा फिलहाल तो अभी। और इसमें क्या करूंगा, मैं मेन रखूंगा। और उसके बाद क्या कर सकता हूँ मैं यहाँ पे, यहाँ पे यार एक और काम कर सकता हूँ मैं, मेन और इसे साइड बार रख देता हूँ। एक मैं मेन चाहिए मुझे कंटेंट और दूसरा साइड बार चाहिए। और इसके बाद क्या करना है मुझे, इसके बाद जो चीज़ करूँगा मैं वो होगी फुटर, और फुटर रख दूंगा मैं फुटर, और यहाँ पे इसके लिए भी सिंगल कोट चाहिए होगा। तो ये सारा कुछ सिंगल कोट में आएगा। और ग्रिड टेम्पलेट जो कॉलम थे, अब मैं क्या करूँगा सिर्फ टू रख दूंगा। आपके पास एक और तरीका यार, यहाँ पे एक और यूनिट आता है फ्रैक्शन। आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, यहाँ पे मैं रखता हूँ वन एफ आर और थ्री एफ आर। तो इससे क्या होगा कि ये यहाँ पे मेरे पास जो कॉलम्स होंगे वो मेरे सेट हो जाएंगे वन एफ आर और थ्री एफ आर। मतलब अभी इसका मैं समझाता हूँ आपको असल में ये क्या है, ये फ्रैक्शन यूनिट है एक। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे अगर दो कॉलम्स मेरे पास आ रहे हैं, दो कॉलम्स जो आ रहे हैं, तो जो मेरा पहला कॉलम होगा वो क्या करेगा, वो स्पेस लेगा। कितनी स्पेस लेगा, वो एक गुना लेगा, और आप ये समझो कि चार गुना स्पेस है, और जो मेरा दूसरा एलिमेंट है वो तीन परसेंट स्पेस लेगा। इसी तरह जो मेरे पास रोज हैं वो मैंने सिक्स रखे थे, तो इनको भी मैं काम कर सकता हूँ और यहाँ पे इनको थ्री कर सकता हूँ रोज़ को। तो ये आपके पास इस तरह रोज़ आप सेट कर सकते हो। और जब मैं रोज़ को इस तरह करता हूँ तो आप देखोगे यहाँ पे इस तरह से आ गए। और जो मेरे आइटम्स थे उनको थोड़ा सा बैकग्राउंड कलर दे सकता हूँ मैं, बैकग्राउंड कलर दे देता हूँ, कुछ भी दे दूंगा। बैकग्राउंड कलर अगर मैं दे दूँ यहाँ पे कोई अच्छा सा मुझे मिल जाए ब्राउन, ब्राउन मिला तो इसको बैकग्राउंड कलर ब्राउन दूंगा मैं। तो ये इस तरह से जब मैंने बैकग्राउंड कलर ब्राउन दिया, और इसके साथ यार, यार अगर मैं यहाँ पे क्या होगा, जब मैं एक अपना आइटम भी बढ़ा देता हूँ, आइटम फोर कर देता हूँ, आइटम फोर, और यहाँ पे क्लास भी आइटम फोर कर दूंगा और इनको इस तरह से सेट करूँगा। अब यहाँ पे जो मैंने प्रॉपर्टी अप्लाई की थी, ये क्लोज हो जाता हूँ। यहाँ पे जो मैंने प्रॉपर्टी सेट की थी, ग्रिड टेम्पलेट किधर गया, ये ये ग्रिड टेम्पलेट एरियाज, तो इनको मैं किस तरह से सेट कर सकता हूँ, इनको मैं अरेंज कर सकता हूँ। यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे आऊँ और इनको ख़त्म करूँ और यहाँ पे जो मेरा पहला आइटम था इसको कर दूँ ग्रिड एरिया, और ग्रिड एरिया की मदद से क्या कर सकता हूँ यार, मैं यहाँ पे रख दूँगा हेडर, हेडर रख दूँगा तो ये मेरा हेडर आ जाएगा। और इसके बाहर निकलूँगा यहाँ पे और इसको क्या करूँगा मैं, जो मेरा दूसरा आइटम होगा, item yes item two, item two आएगा, और इसको क्या करूँगा मैं, ग्रिड एरिया फिर से लाऊंगा मैं। इसके बाद ग्रिड एरिया को क्या करूँगा मैं, मेन रखूँगा, और इसके बाद जो मेरा तीसरा एलिमेंट आएगा उसमें क्या करूँगा, तीसरा एलिमेंट मुझे सिलेक्ट करना पड़ेगा, आइटम थ्री, और आइटम थ्री में क्या करना है, आइटम थ्री को मैं रख दूंगा grid area side bar, side bar आ जाएगा। और इसके बाद यहाँ पे सेव करूँगा इसे, और जो मेरा फोर्थ आइटम होगा आइटम फोर, तो इसको क्या करना है, आइटम फोर यहाँ पे इस तरह क्लास चेंज करूँगा और इसको फुटर रख दूंगा मैं। तो ये मेरे पास इस तरह से इसको वापस आना चाहिए, यहाँ पे इसका काम नहीं है, तो ये बस सिर्फ फुटर नहीं रखना बल्कि ग्रिड एरिया करके फुटर रखना है भाई। तो यहाँ पे थोड़ी सी यहाँ पे स्पेस चाहिए होगी, ग्रिड एरिया और फुटर आएगा, और यहाँ से इसे उठा के ए, मैं इधर लिख दूंगा फुटर, तो ये आ गया मेरे पास। तो आप देखोगे यहाँ पे क्या हो गया, इसको ये जो डिसेबल हो गया मेरे पास, दोबारा से ग्रिड इसको फिर से इनेबल करूँगा और ये इस तरह से इनेबल कर सकता हूँ मैं। तो इसमें क्या हुआ यार, मेरे पास आया फर्स्ट में दो कॉलम्स आए, फर्स्ट रो में दो कॉलम्स आए। इसमें मैंने ये आप समझो ये मेरा हेडर मैंने डिज़ाइन किया, इसमें दो कॉलम्स रखे। फर्स्ट जो मेरा कॉलम है उसको मैंने रखा, इसमें आप मान के चलो लोगो रख लूंगा इसमें, और इसमें अपना मेन्यू सेट कर लूंगा, और ये मैंने एक साइड बार बनाया। और इस इनकी पोजीशन भी आप यार इस तरह से मैं सेट कर सकता हूँ। मतलब मैं चाहता हूँ अगर इधर नीचे आ जाए यार तो कितनी कितनी दूर निकल जाता है। तो इनकी पोजीशन मैं चाहता हूँ कि जो मेरा मेन होगा वो जो मेरा तीन गुना में जो स्पेस मिल रही है इसको जो मेरा मेन कंटेंट है वो इधर आए और जो साइड बार है वो इधर आए, तो मैं इस तरह से इनकी पोजीशन डिफाइन कर सकता हूँ। जैसे मैं करूँगा तो आप देखोगे यहाँ पे इस तरफ आ जाएंगे ये। तो यार इस तरह फुटर और आप डिफाइन कर सकते हो। और मैं जानता हूँ ये आपके पास एक बहुत ही अच्छी टेक्निक नहीं है और आप कभी भी यूज़ नहीं करोगे इसको, ये एक बहुत ही मुश्किल तरीका है। तो इसको मैं कमेंट आउट करूँगा, लेकिन आपको मैं बताना बता देना चाहता था ये। तो इसके बाद यार हमारे पास बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ आती हैं और इनको मैं सभी को जितनी भी पहले मेरे पास हैं इनको कमेंट आउट करूँगा, और इनको कमेंट करने से ही अगली मैं जो प्रॉपर्टीज़ हैं उनकी तरफ मूव कर सकता हूँ। और इनको इस तरह से कमेंट आउट करूँगा, ये लो यार ये लो अब हो जाएंगी और इसकी ज़रूरत नहीं रही मुझे, अब इसकी ज़रूरत नहीं रही और इसको ख़त्म कर दूंगा। तो ये सारी मैंने क्या किया, इनको कमेंट कर दिया। अभी जो मेरे पास प्रॉपर्टीज़ आती हैं यार वो हैं, यहाँ पे नीचे आऊँ अगर मैं, और जो थ्री एफ आर था वन एफ आर, इनको इस तरह से सेट करूँगा मैं। अभी मुझे थ्री कॉलम्स चाहिए, यहाँ पे एक रिपीट जो मेरे पास नोटेशन है उसका यूज़ करूँगा मैं। पहले अपने कॉलम डिफाइन करूँगा और दूसरा कहूँगा वन एफ आर, तो मुझे तीन कॉलम चाहिए और हर एक की विथ इक्वल चाहिए, मतलब वन एफ आर में हर एक की विथ इक्वल होगी। तो इस तरह से मैं इनको डिफाइन कर सकता हूँ। तो अभी यार हम बहुत ही एक और इम्पोर्टेंट प्रॉपर्टी की तरफ मूव करने वाले हैं। बाकी सारी चीज़ों को मैंने कमेंट आउट कर दिया है और यहाँ पे जिस प्रॉपर्टी की तरफ हम मूव करने वाले हैं वो है जस्टिफाई आइटम्स और अलाइन आइटम्स। जस्टिफाई आइटम्स से क्या होता है यार, जस्टिफाई आइटम से आप इनको पोजीशन कर सकते हैं और दूसरा होता है हमारे पास अलाइन आइटम्स। और जिस तरह मैं जस्टिफाई आइटम्स को सेंटर करता हूँ तो आप देखोगे यहाँ पे क्या होगा, ये सेंटर हो जाएंगे जो आपके पास जो कॉलम एक्सिस होंगे उनमें। और इसी तरह अगर आप रो एक्सिस में चीज़ों को सेंटर करना चाहते हो तो आप अलाइन आइटम्स प्रॉपर्टी का यूज़ कर सकते हैं और ये आपके पास रोज एक्सिस होंगे उनमें सेंटर हो जाएंगे। तो इसके अलावा यार आपके पास और भी प्रॉपर्टीज आती हैं बहुत सारी, आप इनको स्टार्ट कर सकते हो और स्टार्ट में आ जाएंगे, ये रो के स्टार्ट में आ जाएंगे। और इसी तरह अगर आप यहाँ पे करते हो स्टार्ट तो ये कॉलम होगा उसके स्टार्ट में चले जाएंगे। तो ये इस तरह से आप इन सारी प्रॉपर्टीज़ को सेट कर सकते हो। अगर आप एंड करो तो एंड में चले जाएंगे। तो इसी तरह इनको कॉलम में सेट कर सकते हो, इससे रो में सेट कर सकते हो आप चीज़ों को। तो जस्टिफाई आइटम्स और जो अलाइन आइटम्स होते हैं वो इस तरह से काम करते हैं। और यहाँ पे एक चीज़ और होती है कि आप यहाँ पे अगर सेट करना चाहो ना, किसी एक आइटम को अपने सेट करना चाहो, जिस तरह यहाँ पे अगर मैं इसको कमेंट जो मैंने किया था इसको ख़त्म करूँ और जो मेरा आइटम फोर था इसमें मैं कहूँ कि जो मेरा इसको ख़त्म कर दूँ, तो जो मेरा आइटम फोर है इसको मैं अलाइन सेल्फ कर दूं। और अलाइन सेल्फ करने से क्या होगा यार, ये ओवरराइड कर देगा प्रॉपर्टीज़ को। जिस तरह मैं अलाइन सेल्फ को कर दूँ या वैसे मैंने पोजीशन एंड किया और इसको मैं स्टार्ट कर देता हूँ तो ये स्टार्ट में चला जाएगा। तो ये जब मैंने स्टार्ट में किया तो बाकी सारे अपनी जगह पे रहे, लेकिन ये स्टार्ट में आ गया। और इसी तरह आपके पास जस्टिफाई सेल्फ भी प्रॉपर्टी काम करती है। और जस्टिफाई सेल्फ में क्या होगा, जस्टिफाई सेल्फ में भी इसी तरह होगा। अगर यहाँ से मैं इसे हटाऊं और इसे यहाँ पे ले आऊं और ये इधर आ गया, और आइटम जो मेरा थ्री था इसको ख़त्म करके यहाँ पे जस्टिफाई सेल्फ मैं प्रॉपर्टी का अप्लाई कर सकता हूँ। और जस्टिफाई सेल्फ यार आपके पास इस तरह से काम करेगी कि इसको मैं कर देता हूँ सबको, जब मैंने स्ट्रेच कर सकता हूँ यार, तो स्ट्रेच करूँगा तो सेव करूँगा तो आप देखोगे यहाँ पे इस तरह से आपके पास बिल्कुल जो जो डिफ़ॉल्ट आपके पास बिहेवियर था इसका वही शो करना शुरू कर देगी ये दोबारा आपके पास। तो इस तरह से आप यार इन चीज़ों को सेट कर सकते हो। और दोबारा से मैं इनको कमेंट आउट कर दूंगा और सभी सभी चीज़ों को दोबारा मैंने कमेंट कर दिया, तो ये इस तरह से आपके पास नज़र आ रही हैं। और उसके बाद यार आपके पास एक और प्रॉपर्टी आती है justify content होती है। और जस्टिफाई अलाइन कंटेंट होता है आपके पास, आप कंटेंट को भी अलाइन और जस्टिफाई इस तरह से सेट कर सकते हो। ये आपके पास प्रॉपर्टी बहुत ही फ़ायदेमंद होती है यार। एक और इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी आती है और वो है थ्री और मिन मैक्स प्रॉपर्टी है। मैं कहता हूँ जो मेरा फर्स्ट आइटम है उसमें रहे मेरे पास 100 पिक्सल कर देता हूँ सेट, जो मेरा फर्स्ट कॉलम होगा उसको 100 पिक्सल किया, और सेकंड कॉलम में मैं कहता हूँ सेकंड कॉलम में कर देता हूँ three F R, three F R, three F R, और जो मेरा थर्ड कॉलम होगा उसमें मैं भी कर देता हूँ वन एफ आर। तो थ्री एफ आर और वन एफ आर और थ्री मेरे पास इस तरह से आइटम्स आ गए। लेकिन यहाँ पे अगर मैं क्या, क्या करता हूँ, इनको इस तरह से करता हूँ यार, आप देखोगे यहाँ पे क्या होगा, जब मैं इनकी विथ कम करता हूँ और जब इनकी विथ आप देखोगे कि यहाँ पे पहुँच जाती है 271 पिक्सल पे, तो ये दोनों श्रिंक हो गए। लेकिन यहाँ पे जैसे बढ़ती जाती है इनकी विथ, और ये अपनी अवेलेबल विथ के हिसाब से क्या करते हैं, तीन गुना ये ले रहा है और वन ए, जो वन परसेंट है वो इसे मिल रहा है। लेकिन आप देखोगे यहाँ पे ये आइटम श्रिंक हो रहे हैं, लेकिन जो मैंने हंड्रेड पिक्सल सेट किया था वो उसे बिल्कुल भी कोई फर्क नहीं पड़ रहा। तो इस तरह अगर आप चाहते हो कि जो आपका सेकंड आइटम है वो इस तरह श्रिंक ना हो, तो यहाँ पे आपके पास एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, बहुत ही मतलब मजे की प्रॉपर्टी आती है और वो है मिन मैक्स। और मिन मैक्स की मदद से आप क्या कर सकते हो यार, आप इस तरह से सेट कर सकते हो। सबसे पहले आप अपनी मिनिमम विथ करोगे सेट, जिस तरह मैं वन हंड्रेड पिक्सल करता हूँ, मैं कहता हूँ कि इससे कम कभी भी किसी सूरत नहीं जाना चाहिए इसे। और जो दूसरा करोगे वो आप थ्री एफ आर, जिस तरह मैं कहता हूँ कि जो मेरी मैक्सिमम विथ हो वो इतनी हो। तो अब क्या होगा, जितनी भी मेरे पास अवेलेबल स्पेस होगी यहाँ तक कि वो वन हंड्रेड पिक्सल पे ये सेकंड आइटम मेरा ना पहुंच जाए, तो जितनी भी अवेलेबल स्पेस होगी इसका थ्री एफ आर ये लेगा, थ्री थ्री परसेंट ये लेगा, वन परसेंट इसको स्पेस मिलेगी। लेकिन जब ये इतना कम हो जाता है कि यहाँ पे स्पेस इतनी रही नहीं, जिस तरह अब मैं अगर करता जाता हूँ और जब मेरी ये विथ है, कंटेनर की विथ है, वो 272 को पहुंच जाती है, तो अब क्या होगा यार, अब ये जो मेरा आइटम होगा, सेकंड आइटम होगा, ये अपनी जगह पे फिक्स हो जाएगा 100 पिक्सल पे, इससे कम नहीं होगा। तो अब ये क्या, क्या करेगा, ये कहेगा अगले जो आइटम्स हैं उनको फर्क पड़ता है तो पड़ने दो, मैं तो कुछ नहीं, अपनी मेरी तरफ से कोई गुंजाइश नहीं है, मेरे पास 100 पिक्सल ही रहेंगे। तो ये आप इस तरह से इनको सेट कर सकते हो। 100 पिक्सल मिन मैक्स विथ का ये आपके पास फ़ायदा होता है यार। तो यार ये थी आपके पास कुछ ग्रिड में इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़। तो इस तरह से ये काम करते हैं और इसके अलावा भी आपको बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ मिल जाएंगी। जब मैं इसको ख़त्म कर देता हूँ justify content और अलाइन कंटेंट को, क्योंकि यहाँ पे ये इनका जो काम है वो सही तरह शो होगा नहीं। तो ये आपके पास जो ग्रिड होती हैं वो इस तरह से काम करती है और इनकी मदद से आप बहुत ही पावरफुल लेआउट क्रिएट कर सकते हो। जिस तरह यहाँ पे अगर मैं आता हूँ और दो आइटम्स बढ़ा देता हूँ, और जब मैं बढ़ाता हूँ तो ये मेरे पास इस तरह से आते हैं। और अगर मैं यहाँ पे एक छोटी सी चीज़ अप्लाई करूँ और वो पता है क्या, यहाँ पे जो मेरे कॉलम्स हैं वो उनको मैं इस तरह से सेट कर दूँ कि रिपीट करूँ, रिपीट नोटेशन का यूज़ करूँ और थ्री रखूँ और वन एफ आर करूँ, वन एफ आर, तो ये देखोगे आप ये क्या करेगा, सबको सेम विड्थ देगा और इस तरह डिज़ाइन कर देगा। और इनका मैं कॉलम गैप भी कम कर सकता हूँ और ज़्यादा कर सकता हूँ। ये सारी चीज़ें मेरे पास आप समझ लो कि मेरे कंट्रोल में है, तो कोई भी चीज़ मेरे कंट्रोल से बाहर नहीं है। तो ये सारी चीज़ें इस तरह से काम करती हैं, तो आप सारी चीज़ों को इस तरह से सेट कर सकते हो। तो ये अभी ये कंप्लेन करेंगे आपके पास, जब आप इन्हें कोई प्रॉपर्टी अप्लाई करोगे तो ये कहेंगे हमें भी कुछ ना कुछ दो, नहीं तो हम रोएंगे। तो इनको मैं कहूँगा तुम्हें मैं इस तरह देता हूँ, तुम्हें कैद में देता हूँ, बेवकूफ़ हो तुम, बहुत तंग करते हो, ठीक है। तो <laughs> ये अब बस आपके पास इतना ही था यार ग्रिड को लेके, और यही बोलूँगा कि thank you so much guys for watching this video. I will see you next time.
Bye.
Mohit.